Hello students, IB technical classes में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग maintenence Of OHE की बात करेंगे। तो बहुत आसान चीज़ है maintenence Of OHE, यानी OHE के मेंटेनेंस में क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना हम लोग को, क्या-क्या मेंटेन करना है। लेकिन इस maintenence Of OHE को हम लोग किसकी सहायता से समझेंगे, तो Transmission Line की सहायता से समझेंगे। तो हम लोग कंपेयर करेंगे Transmission Line में क्या-क्या फैक्टर था और OHE सिस्टम के अंदर क्या-क्या फैक्टर और यहाँ पर मेंटेनेंस के अंदर क्या-क्या चीज़ को हमको कंसीडर करना है। ट्रांसमिशन से क्यों हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, क्योंकि ट्रांसमिशन आपका पढ़ा हुआ और वहाँ से आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि OHE के अंदर हमको कितना मेहनत करना है और क्या-क्या हम लोग को मेंटेनेंस का काम करना है, जो आपको ट्रांसमिशन में उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं था, लेकिन OHE के मेंटेनेंस में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन-कौन सा पॉइंट है एक एक करके हम देखेंगे। तो maintenence Of OHE बात करेंगे किससे रिलेट करके, तो ट्रांसमिशन Transmission Line से रिलेट करके। तो सबसे पहले देखिए ट्रांसमिशन और OHE के बीच का एक तरह से कंपैरिजन लिखा हमने, लेकिन कंपैरिजन किस लिए लिखा है, ताकि हम समझ पाएँ कि OHE के अंदर क्या-क्या मेंटेनेंस करना है हमको। तो पहला पॉइंट हमने लिखा है only subjected to wind load. कहाँ पर की बात हो रही है, तो Transmission Line की बात हो रही है। तो Transmission Line के अंदर जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगा, जो आपका इफेक्ट होगा, वो किसकी वजह से होगा, केवल विंड लोड की, विंड की वजह से होगा। तो ऑब्वियस है कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं, यानी बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं होगा, बहुत हल्का फुल्का होगा। लेकिन अगर वही चीज़ आप देखिए OHE सिस्टम के अंदर, तो यहाँ पर वाइब्रेशन क्या क्यों होगा, wind load and vibration due to the pantograph. यानी यहाँ पर दो दो चीज़ आपको पेंटोग्राफ भी आपको क्या कराएगा, आ, आपका, यानी कि ट्रेन लोकोमोटिव रन कर रहा है तो उसकी वजह से भी क्या हो रहा है, आपका पेंटोग्राफ के कारण भी आपका OHE के अंदर वाइब्रेशन प्रोड्यूस हो रहा है और साथ में विंड तो है ही, तो यहाँ पर वाइब्रेशन प्रोड्यूस होने का आपका चांसेस क्या है, ज़्यादा है। ठीक है, तो therefore require continuous checking of tightness of OHE system, यानी जहां जहां पर भी आपका लगा हुआ है कैंटिलीवर में आपका कैटेनरी कॉन्टैक्ट वायर, इसको आपको क्या करना होगा, प्रॉपरली मेंटेनेंस करना होगा, ध्यान करना होगा, चेक करते रहना होगा, क्योंकि यहाँ पर वाइब्रेशन ज़्यादा हो रहा है। एक तो विंड की वजह से भी वाइब्रेशन हो रहा है और दूसरा आपका पेंटोग्राफ की वजह से, यानी पेंटोग्राफ रन हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है पेंटोग्राफ का, उसकी वजह से भी वाइब्रेशन होगा। और वाइब्रेशन होगा तो जहाँ पर भी आपने क्लैंप किया हुआ, पकड़ा हुआ, सस्पेंड किया हुआ, लटकाया हुआ है, तो वहाँ पर लूजनेस होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, यानी आपका तार ढीला हो सकता है, गिर सकता है, टूट सकता है, तो उस चीज़ को आपको ध्यान रखना होगा। तो इसलिए हम लोग को यहाँ पर जो मेंटेनेंस है वो ज़्यादा केयरफुल होकर करना होगा। Therefore require continuous checking of tightness of OHE।
जबकि ट्रांसमिशन में उतना ज़्यादा हमको टाइटनेस का इफेक्ट या टाइटनेस का जो इशू हो उतना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं हो रहा, थोड़ा बहुत होगा वो केवल विंड की वजह से होगा। ये पहला चीज़। दूसरा क्या लिखा गया है, cleaning of insulator is not necessary. उतना ज़्यादा हमारे पास क्लीनिंग का आवश्यकता नहीं है। क्या इंसुलेटर क्यों लगाते हैं हम? ताकि आपका करंट जो है आपका Transmission Line से कंडक्टर या आपका सॉरी टावर के अंदर फ्लो नहीं हो। तो इंसुलेटर अगर प्रॉपरली काम करेगा तो करंट फ्लो नहीं होगा। यदि इंसुलेटर के ऊपर डस्ट जम जाता है, स्टीम जम जाता है, और जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, वो आपका फ्लैश ओवर होना शुरू हो जाएगा, पंक्चर हो जाएगा, तो वो सारा प्रॉब्लम क्रिएट होगा। लेकिन आपका ट्रांसमिशन में उतना ज़्यादा ये आपका इंसुलेटर फेलियर होने की पॉसिबिलिटी उतना ज़्यादा नहीं है जितना आपका OHE सिस्टम के अंदर है। क्यों? क्यों देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है cleaning of insulator becomes essential, प्राथमिकता इसको देंगे, ज़रूरी समझेंगे। क्यों? As steam and diesel traffic on the section, यानी इस डीजल आपका इलेक्ट्रिफाइड ट्रैक है तो इसका मतलब क्या ऐसा थोड़ी है कि इलेक्ट्रिक वाला कब्जा कर लिया आप इस पर कोई भी जो है डीजल का ट्रेन या आपका स्टीम ट्रेन जो है वो नहीं चलेगा, ऐसा तो है नहीं। तो आपका इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक है तो कभी आवश्यकता पड़ी तो आपका स्टीम का, स्टीम वाला अब तो बहुत कम चलता है, लेकिन फिर भी मान लेते हैं कि स्टीम इंजन या आपका डीजल ईंधन तो चलता ही है, अभी भी चलता है। तो लॉन्ग रूट के लिए तो डीजल ट्रैफिक यानी डीजल का लोकोमोटिव उस ट्रैक से यानी इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक से पास करेगा तो क्या होगा, स्टीम वाला पास करेगा तो बहुत ज़्यादा भाप निकलेगा, धुआं निकलेगा, उसमें डीजल के अंदर भी आपका धुआं निकलेगा। तो इसकी वजह से क्या कर देगा, आपका जो इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक में आपका इंसुलेटर लगा हुआ है ये इसके ऊपर क्या जमा हो जाएगा, डस्ट जमा हो जाएगा, आपका स्मोक जमा होगा। तो जो भी आपका क्या हो रहा है ये कुल मिलाकर आपका इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी को डैमेज करने वाला ये सारा चीज़ है। तो अब यहाँ पर हमको क्या करना होगा, क्लीनिंग ऑफ इंसुलेटर क्या है, बिकम्स इसेंशियल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि आपका इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक से डीजल लोकोमोटिव या आपका स्टीम लोकोमोटिव पास करेगा और उसकी वजह से आपका वहाँ पर इंसुलेटर पर डस्ट ज़्यादा जमेगा। ठीक है, तो वहाँ पर आपको क्लीनिंग करना, साफ करना ज़्यादा इसेंशियल है, ज़रूरी है। जबकि Transmission Line में ऐसा कोई बात नहीं है, थोड़ा बहुत आपका डस्ट होगा, वो भी क्लाइमेट इन्वायरमेंट की वजह से, हवा चल रहा है, गर्दा पड़ रहा है, तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और ट्रेन चलता है तो भी आपका बहुत ज़्यादा धुआं प्रोड्यूस होता है, यानी आपका गर्दा उड़ेगा, डस्ट उड़ेगा, तो उसकी वजह से भी इंसुलेटर का प्रॉपर्टी आपका क्या होगा, रिड्यूस करेगा। तो यहाँ पर cleaning of insulator becomes essential, प्राथमिक है, ज़रूरी है, कंपलसरी हो जाएगा। आ, ये सेकंड पॉइंट हुआ मेंटेनेंस के लिए। पहला काम हमारा टाइटनेस देखना होगा, ताकि आपका OHE आपका लूज नहीं हो, क्योंकि वाइब्रेशन इसके अंदर ज़्यादा होता है। दूसरा, आपका कंटिन्यूअस इंसुलेटर को आपको क्लीन करते रहना पड़ेगा, क्योंकि उस इंसुलेटर पर आपका डस्ट, स्मोक, ये सारा चीज़ ज़्यादा पड़ रहा है। तीसरा पॉइंट लिखा गया, in normal Transmission Line there is no wear of conductor, यानी आपका कंडक्टर तार घिसा नहीं है, लगा हुआ है तो आपका कितनों साल लगा हुआ है तो वो घिस रहा नहीं, करंट पास हो रहा है तो करंट से आपका मैकेनिकल तौर से तो घिसता नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखिए क्या होगा, OHE सिस्टम के साथ क्या हो रहा है, due to movement of pantograph, pantograph क्या करेगा आपका OHE सिस्टम यानी कॉन्टैक्ट वायर से आपका कॉन्टैक्ट बनाकर रन करता है, तो due to movement of pantograph contact wire wears, यानी कॉन्टैक्ट वायर क्या होगा, घिसेगा, ठीक है। Therefore wear to be watch very closely, यानी आपको बहुत ध्यान से देखते रहना होगा कि आपका कंडक्टर के अंदर कहीं वेयर ज़्यादा तो नहीं हो रहा है, ज़्यादा तो नहीं घिस गया। यदि ज़्यादा घिस जाएगा तो या तो करंट के अंदर प्रॉब्लम होगा या आपका स्ट्रिप टूट जाएगा, तो इस तरह का दिक्कत हो सकता है। तो वेयर आपका यानी कॉन्टैक्ट वायर ज़्यादा घिसा हुआ नहीं होना चाहिए। Therefore wear to be watch very closely. Also OHE life is limited that is 25, क्योंकि घिस रहा है तो ऑब्वियस है कि इसका लाइफ कम होगा, तो मैक्सिमम जो लाइफ होता है वो कितना होता है, लिमिटेड, that is 25 ईयर, 25 साल। उसके बाद आपको OHE को यानी कॉन्टैक्ट वायर को बदलना होगा। जबकि ट्रांसमिशन के अंदर ये सारा प्रॉब्लम नहीं है, उसमें किसी प्रकार का वेयर यानी कोई घिसता तार घिसेगा नहीं, लगा हुआ होगा तो। तो ये तीसरा चीज़ हमारा मेंटेनेंस में हमको काम करना है कि OHE सिस्टम के अंदर जो कॉन्टैक्ट वायर है उसके वेयर को कंटिन्यूअस वॉच करते रहना और बाकी 20-25 साल के बाद आपका क्या करना होगा, तार को बदलना होगा, एक्सचेंज करना होगा। ये तीसरा आपका मेंटेनेंस का काम। चौथा मेंटेनेंस का काम क्या करना है, there is no overlapping in the Transmission Line. Overlapping का काम या नाम हमने ट्रांसमिशन के अंदर नहीं सुना है और ना ही उसका यूज होता है। There is no overlapping in Transmission Line, only solid jumper are used. Solid jumper आप देखा होगा टावर के पास लगा होता है, एक आपका तार अगर खत्म हुआ तो दूसरा आपका जंपर की सहायता से अगला कंडक्टर के अंदर हम लोग, अ, अ, करंट को पास करा देते हैं जंपर की सहायता से। तो जंपर एक प्रकार का आपका सिंपल तार होता है जिसकी सहायता से एक तार से एक, अ, वायर से दूसरे वायर तक करंट को पास कराते हैं। बीच में इंसुलेटर लगा होता है तो जंपर की सहायता से करंट आगे एक्सटेंड हो जाता है। तो इसमें ओवरलैपिंग का कंसेप्ट नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, in OHE overlap is use because overhead wire does not exceed 1.5 किलोमीटर इन लेंथ। इसी को हम लोग वन टेंशन लेंथ भी बोलते हैं। तो हम लोग वन टेंशन लेंथ क्यों लेते हैं, डेढ़ किलोमीटर ही क्यों ले रहे हैं, उससे ज़्यादा पाँच किलोमीटर का क्यों नहीं ले रहे हैं, इस पर हम लोग पूरी तरह से चर्चा कर चुके हैं कि हमारे पास थर्मल एक्सपेंशन होता है, एनवायरमेंटल इफेक्ट होगा तो आपका एक्सटेंड कर जाता है और वहाँ पर हमको OHE सिस्टम के अंदर, सॉरी ट्रांसमिशन के अंदर यदि एक्सटेंशन होगा तो उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि लाइन टू ग्राउंड जो क्लियरेंस रहता है वो काफ़ी एनफ रहता है। लेकिन यहाँ पर हमको प्रॉब्लम हो जाएगा। मिनिमम पर हम लोग रखते हैं लाइन टू ग्राउंड क्लियरेंस, क्योंकि हमको करंट कलेक्शन करना होता है, और यहाँ पर सैग की वैल्यू बढ़ेगी तो हमको ज़्यादा दिक्कत होगा, क्योंकि आपका लूजनेस बढ़ने से आपका फिर करंट कलेक्शन के अंदर प्रॉब्लम होगा, कहीं पर ढीला तार मिलेगा, कहीं पर ऊंचा मिलेगा, तो इस तरह से आपको करंट कलेक्शन के अंदर प्रॉब्लम होगा। तो ओवरऑल आपका जो लेंथ होता है वो 1.5 किलोमीटर ही लेंथ लेते हैं हम लोग एक तार का, फिर अगला तार नया तार डेढ़ किलोमीटर का होगा। तो इन दोनों के बीच में कनेक्शन कैसा होगा, तो आपका ओवरलैपिंग करके हम लोग कराते हैं। तो 1.5 kilometre in length. So more care about parallel path. हम लोग क्या करते हैं, नया तार और पुराना तार, तो दोनों के बीच में कम से कम वन स्पैन क्या होता है, दोनों पैरेलली रन करता है। तो जब पैरेलल रन कर रहा है तो उस समय देखना होगा हमारा प्रॉपर डिस्टेंस है कि नहीं। यदि बार बार दोनों टकराएगा तो दोनों तो आपका सेम ही तार है, पैरेलल है, लेकिन फिर भी सेम यानी करंट पैरेलली फ्लो हो रहा है, लेकिन फिर भी क्लैश करेगा तो वहाँ पर क्या होगा, स्पार्किंग प्रोड्यूस होगा। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के हम लोग को प्रॉपर आपका डिस्टेंस मेंटेन रहना चाहिए। और फिर आपका वन स्पैन जब ख़त्म हो जाता है तो एंकरिंग कर देते हैं, पुराना तार को ख़त्म, नया तार चालू होता है। तो यहाँ पर आपको पैरेलल पाथ के पास आपको मोर केयर आपको बरतना होगा। तो ये सारा चीज़ मेंटेनेंस के अंदर आपको ध्यान देना होगा, जबकि Transmission Line के अंदर इस तरह की कोई बात यानी पैरेललिंग की बात और आपका ओवरलैपिंग की बात हम लोग नहीं करते हैं, तो वहाँ पर हमको इतना ज़्यादा दिक्कत यानी मेंटेनेंस की कोई आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या लिखा गया है, in normal transmission line no adjustments of height during the maintenance is required. यानी हाइट का कोई झंझट नहीं है, एक बार जितना हाइट आप रख दिया फिक्स हो गया, फिर दूसरा टावर उतना हाइट और थोड़ा बहुत हाइट के अंदर चेंजिंग हुआ तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके अंदर हाइट का हमारे पास कोई झंझट नहीं है, ठीक है। Height during the maintenance is required, यहाँ पर नो एडजस्टमेंट ऑफ हाइट, यहाँ पर हाइट को एडजस्ट करने का कोई हमको प्रावधान नहीं होता, कोई आवश्यकता नहीं होता, हमको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हाइट का नहीं होता। लेकिन OHE सिस्टम में देखिए क्या होगा, in OHE, in OHE maintenance of height is important, यानी OHE के अंदर हाइट का जो मेंटेनेंस है ये आवश्यक ज़रूरी है, इम्पोर्टेंस है, महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि अगर हाइट मेंटेन नहीं कीजिएगा तो फिर आपका हर जगह पर हम सेम हाइट को यानी कि हम नहीं रख पाते हैं। सेम हाइट क्यों नहीं रखेंगे? क्योंकि अलग अलग जगह होता है। मान के चलिए लेवल क्रॉसिंग है तो लेवल क्रॉसिंग पर हम लोग क्या कर लेते हैं, हाइट को बढ़ा देते हैं, ठीक है। हाइट क्यों बढ़ाएंगे? क्योंकि वहाँ से नीचे से आपका ट्रक बस सारा चीज़ पास करेगा, तो उस समय हमको हाइट को बढ़ाना होगा। दूसरा चीज़, अगर आप, आप ब्रिज के अंदर से गुजर रहे हैं तो ब्रिज के नीचे से यदि गुजरिएगा, यानी आपका इलेक्ट्रिफिकेशन ब्रिज के नीचे किया हुआ है, तो वहाँ पर हाइट क्या कीजिएगा, थोड़ा कम रखिएगा, क्योंकि ब्रिज अगर आप हाइट बढ़ावा ऊपर रखिएगा तो ब्रिज को भी तो ऊपर करना होगा, तो जो पॉसिबल नहीं होता है, ब्रिज का हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होगा तो उसके हिसाब से आपको थोड़ा सा डाउन ही रखना होता है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है स्पेशली इन टनल, टनल की बात क्यों करते हैं हम लोग? क्योंकि हाइट मेंटेनेंस आपका टनल के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टनल के अंदर क्या करते हैं, मिनिमम ग्राउंड क्लियरेंस पर रखते हैं, यानी कम से कम, चूंकि टनल जो होता है वो बहुत बड़ा तो होता नहीं, छोटा जगह पर टनल बनाते हैं, गुफा बनाते हैं जहाँ से ट्रेन पास होगा, तो वहाँ पर जो आपका OHE होगा, कंडक्टर होगा, आपका कॉन्टैक्ट वायर होगा और ग्राउंड होगा, उसका जो डिफरेंस होगा वो मिनिमम होगा। उससे कम कर दीजिएगा, नीचे आ जाएगा तो फिर आपका आ, क्या होगा, नीचे अगर आ जाता है तो शॉक लगने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो थोड़ा सा भी नीचे डाउन हो जाएगा तो या तो आपका OHE के साथ या आपका ट्रेन पास कर रहा है तो उसके रूफ के साथ लग सकता है, या नॉर्मल अवस्था में ग्राउंड क्लियरेंस कम हो गया तो वहाँ पर शॉक लग सकता है। तो इस तरह का वहाँ पर चूंकि टनल के अंदर आपका line to ground clearance minimum होता है, इसीलिए वहाँ पर हाइट को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसीलिए क्या लिखा गया, स्पेशली इन टनल। क्या स्पेशली हमको ध्यान देना है, तो वो maintenance of height is important specially in tunnel. तो आपको हर जगह पर हाइट का ध्यान रखना है, लेकिन टनल के अंदर खास तौर से हाइट का ध्यान रखना होगा तार का, ताकि आपका क्यों ये एक तार जो होगा वो मिनिमम पर रखा जाता है, यदि उससे नीचे चला आएगा तो आपका फिर डेंजर हो जाएगा, शॉक लगने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग को हाइट का मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस, कंटिन्यूअस आपको हाइट को वॉच करते रहना होगा, मेजर करते रहना होगा, और यदि लूजनेस बढ़ गया तो उसको प्रॉपर टाइट करके हाइट को मेंटेन रखना होगा। तो ये आपका पांचवा पॉइंट हो गया, जबकि ट्रांसमिशन के अंदर ऐसा कोई झंझट नहीं है। लास्ट पॉइंट क्या लिखा गया, in transmission line no no question of stagger, ठीक है। तो ये स्टैगर क्या है, इस पर ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं हम लोग। तो स्टैगर क्यों रखते हैं, ताकि अगर स्टैगर का मतलब आपका जिग जैग फॉर्म में हम लोग बनाते हैं, जो पेंटोग्राफ है ये एक ही जगह से आपका कंडक्टर पास नहीं हो, यानी अगर ट्रैक मान लीजिए या ऊपर में सेंटर मान लीजिए तो बीच जो बीच आपका तार नहीं होगा, वो तार क्या जाएगा, हल्का सा आपका देखने में पता नहीं चलेगा, लेकिन एक्चुअल में आप एक्चुअल जो होता है वो थोड़ा सा क्या होगा, जिग जैग फॉर्म में होगा, यानी एक बिल्कुल ट्रैक के सेंटर बीचों बीच नहीं चलेगा, कभी तिरछा राइट साइड, कभी लेफ्ट साइड, कभी राइट साइड, कभी लेफ्ट साइड। तो इसकी वजह से क्या होगा, आपका जो पेंटोग्राफ है ये आपका घिसेगा नहीं, ठीक है। अगर बिल्कुल सेंटर में रखेंगे तो आपका पेंटोग्राफ का जो स्ट्रिप होता है ऊपर में, हम लोग स्ट्रिप यानी करंट कलेक्शन के लिए लगाते हैं, कार्बन का भी होता है, अदर मटेरियल का भी होता है, तो वो क्या कर जाएगा, बीच में घिस जाएगा, और घिसेगा तो एक ग्रूव गड्ढा बना देगा बीच में, और फिर वहाँ से OHE तार फंस जाएगा, टूट जाएगा, पेंटोग्राफ टूट जाएगा। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम लोग स्टैगर प्रोवाइड करते हैं, यानी आपका तार थोड़ा जिग जैग फॉर्म में होगा, और ये जो आपका स्पैन, ये आपका पैन कहलाता है, पैन या करंट कलेक्शन स्ट्रिप, ये पूरा यूटिलाइज होगा। कभी तार यहाँ पर चलेगा, कभी यहाँ पर चलेगा, कभी यहाँ पर, तो इसमें ग्रूव या गड्ढा नहीं बनेगा। तो ये तो स्टैगर से बात होगा, पहले भी बात किया था। तो Transmission Line के अंदर कोई स्टैगर का वैल्यू नहीं होता है, स्टैगर हम लोग इसके अंदर कंसीडर नहीं करते हैं, क्योंकि करंट कलेक्शन की बात तो हो नहीं रही है, पेंटोग्राफ रन नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ पर हम लोग बात करते हैं और ये इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। In OHE stagger is provided to constant wear in pantograph. Constant wear यानी बराबर सब जगह एक जैसा वेयर हो, सब बराबर घिसे, ऐसा नहीं कि बीच में ज़्यादा घिस जाए। Constant wear in pantograph collection strip, करे कलेक्शन स्ट्रिप यानी इसी को पैन भी कहते हैं हम लोग, करंट कलेक्टिंग पैन। पेंटोग्राफ का जो ऊपर वाला भाग होता है यही आपका कलेक्शन का काम करता है। तो इसमें आपका कांस्टेंट वेयर हो, प्रॉपरली सारा घिसे, एक जैसा घिसे, केवल सेंटर में नहीं करे, तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए हम लोग स्टैगर प्रोवाइड करते हैं। So stagger is to be required regularly watch. तो हमको क्या करना होगा, स्टैगर आपने प्रोवाइड किया है तो उसको ध्यान भी देते रहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा तिरछा हो गया और आपका तार क्या हो गया, जो जो स्ट्रिप है इसके बाहर तार चला गया है ना, या इस तरह का नहीं हो गया कि बाद में जाकर फंस जाए। तो आपको बहुत ध्यान देखना होगा कि आपका ये पैन से बाहर कहीं स्टैगर की वैल्यू नहीं चला जाए, तार ज़्यादा भाग नहीं जाए। या आपका कर्व कर रहे हैं तो कर्व के टाइम आपका स्टैगर की वैल्यू कितना है, ऐसा नहीं कि आपका पेंटोग्राफ कहीं और है और तार कहीं और चला गया, तो वहाँ पर आपको क्या करना होगा, स्टैगर को रेगुलरली वॉच करते रहना होगा ताकि स्टैगर जो वैल्यू होता है प्रॉपरली वो मेंटेन रहे, है ना। तो इसमें हम लोग को स्टैगर को भी ध्यान रखना होगा मेंटेनेंस के अंदर, जबकि यहाँ पर स्टैगर का कोई हम लोग कंसेप्ट नहीं होता है। तो ये Transmission Line से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ था मेंटेनेंस को पॉइंट ऑफ व्यू से, जो हमारा Transmission Line के अंदर उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन OHE के अंदर हम लोग को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंसीडर करना होता है। तो ये सारा फैक्टर पॉइंट था जिसको हम लोग को मेंटेनेंस के अंदर ध्यान रखना होगा। आई होप समझ में आया होगा। Thank you.